जीवन की लड़ाई, गाव के एक छोटे से घर में एक गरीब लड़का रहता था, जिसका नाम राहुल था। राहुल के पिता किसान थे, और मा ग्रिहनी। परिवार की आर्थिक स्थिती बहुत खराब थी, लेकिन राहुल के सपनों की उड़ान बहुत उची थी। उसने बचपन से ही अपनी मेहनत और लगन से अपने परिवार को गरीबी से बाहर निकालने की ठान ली थी। राहुल को पढ़ाई में बहुत रुची थी और वह हमेशा स्कूल में प्रथम आता था। लेकिन गाव में उच्च शिक्षा के साधन नहीं थे। इसलिए उसने शहर में जाकर पढ़ाई करने का निर्णय लिया। उसके माता पिता ने बहुत मेहनत करके थोड़ा सा पैसा चोड़ा और राहुल को शहर भेज दिया। शहर में राहुल ने एक छोटे से कमरे में रहना शुरू किया और अपनी पढ़ाई जारी रखी। उसके पास पैसे की कमी थी। इसलिए उसने आधे दिन पढ़ाई की और आधे दिन काम करके पैसे कमाए। राहुल ने बहुत मेहनत की। कई बार भूखा सोया लेकिन उसने कभी हार नहीं मानी। उसकी मेहनत और लगन का फल मिला जब वह शहर के सबसे बड़े कॉलेज में दाखिला पाने में सफल हुआ। कॉलेज में भी उसने महनत करना जारी रखा और हमेशा अपनी कक्षा में प्रथम आया। उसने कभी भी अपने कठिनाईयों को अपनी सफलता की राह में बाधा नहीं बनने दिया। एक दिन कॉलेज में एक बड़ी कमपनी के कैंपस इंटर्व्यू का आयोजन हुआ। राहुल ने भी उसमें हिस्सा लिया। इंटर्व्यू के दौरान राहुल ने अपने ग्यान और कौशल से सभी को प्रभावित किया। और उसे उस बड़ी कमपनी में नौकरी मिल गई। राहुल की खुशी का ठिकाना नहीं रहा। उसने तुरंत अपने माता पिता को यह खुश खबरी दी। उसके माता पिता की आँखों में खुशी के आंसू थे। उन्होंने अपने बेटे की मेहनत और संघर्ष को देख कर गर्व महसूस किया। राहुल की नौकरी लगने के बाद उसके जीवन में बहुत बदलाव आया। उसने अपने माता पिता को गाव से शहर बुला लिया और एक अच्छा सा घर खरीदा। उसने अपने चोटे भाई बहनों की पढ़ाई का भी ध्यान रखा और उन्हें अच्छे स्कूल में दाखिला दिलवाए। राहुल की कहानी हमें यह सिखाती है कि जीवन में चाहे कितनी भी कठिनाईयां नाएं, हमें कभी हार नहीं माननी चाहिए। मेहनत, लगन और संगर्ष्ट से हम अपनी मंजिल को पा सकते हैं। राहुल ने अपनी गरीबी को कभी भी अपनी सफलता की राह में बाधा नहीं बनने दिया और अपने सपनों को साकार किया। आज राहुल एक सफल इंजिनियर है और उसने अपने परिवार की गरीबी को हमेशा के लिए दूर कर दिया है। राहुल का जीवन यह संदेश देता है कि कठिनाईयां हमें कमजोर नहीं बनाती, बल्कि हमें और मजबूर बनाती है। हर मुश्किल हमें एक नई सीख देती है और हमें आगे बढ़ने की प्रेरणा देती है। इसलिए हमें कभी भी हार नहीं माननी चाहिए और अपने सपनों को साकार करने के लिए हमेशा संघर्शरत रहना चाहिए।